मणिपुर में माओवादी हमले में शहीद कर्नल विप्लव त्रिपाठी, उनकी पत्नी अनुजा और बेटे अबीर को आज रायगढ़ में नम आँखों से अंतिम विदाई दी गई। तीनों की पार्थिव देह आज जैसे ही विशेष विमान से रायगढ़ लाई गई, बड़ी संख्या में लोग उनकी शहादत को नमन करने पहुँचने लगे। श्री त्रिपाठी 13 नवंबर को मणिपुर में हुए उग्रवादी हमले में शहीद हो गए थे। इस हमले में उनकी पत्नी अनुजा और उनके बेटे अबीर की भी मौत हो गई थी। जैसे ही शहीद कर्नल विप्लव त्रिपाठी की पार्थिव देह रायगढ़ एयरपोर्ट पहुँची, उन्हें श्रद्धांजलि देने के लिए जनप्रतिनिधियों, अधिकारियों और आमजन भी पहुँचे। बाद में उनकी पार्थिव देह उनके निवास स्थान पर लोगों के लिए अंतिम दर्शन के लिए रखी गई। इस दौरान सेना के जवानों ने उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया। SHAHEED VIPLAW त्रिपाठी के सम्मान में रायगढ़ के व्यापारियों ने आज बाजार बंद रखा। इस दौरान शहर के चौक चौराहों में लोगों ने देशभक्ति गीतों के साथ फूलों की वर्षा से शहीद जवान, उनकी पत्नी और बेटे को श्रद्धांजलि दी।